फ्रेंड्स, Navratri शुरू हो चुके हैं और vrat में खाने के लिए हमें कुछ डिफरेंट रेसिपीज चाहिए होती हैं, क्योंकि एक ही एक चीज़ खा के हम बोर हो जाते हैं। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ईजी और झटपट बनने वाली मिठाई, जिसे बनाना बहुत आसान है। सिर्फ दो उबले आलूओं से हम ये मिठाई बनाएंगे जो खाने में बहुत ही टेस्टी है और हेल्दी भी है और जिसे आप vrat में बहुत ही आसानी तरीके से खा सकते हैं। Hello friends, welcome to my channel Renu tadka kitchen corner. तो चलिए मिलकर बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं दो उबले हुए आलू। तो ये मीडियम साइज के आलू हैं, मतलब थोड़े सी बड़ी साइज के हैं। मैंने इन्हें उबाल के इसका छिलका निकाल लिया है। आपको ध्यान रखना है कि आलू को आपको बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है और आलू बहुत ज़्यादा गीले भी नहीं होने चाहिए। अब किसी चम्मच से या स्पैचुला की सहायता से हमें इन्हें इस तरह से फोड़ लेना है और बिल्कुल मैश कर लेना है। आप चाहें तो इन्हें ग्रेट भी कर सकते हैं। तो मोटा मोटा जो भी इस आलू रह जाएगा, आलू का पीस, उसे भी हमको बिल्कुल बारीक इनको अच्छे से मैश कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, आलू को मैंने यहाँ पे अच्छे से मैश कर लिया है। जितने भी मोटे मोटे पीसेस थे आलू के, वो सारे मैंने तोड़ लिए हैं। अब यहाँ पे ले लिए मैंने एक कढ़ाई और उसमें मैं डाल दूंगी दो बड़े चम्मच घी के। घी को हमें मेल्ट होने देना है। फ्रेंड्स, वैसे तो ये vrat ki recipe है इसलिए हम इसे घी में बना रहे हैं, लेकिन अगर आप अदर डेज में भी इसे बनाएं तो भी आप इसे घी में ही बनाइए, क्योंकि इसका टेस्ट घी में ही अच्छा आता है और ये मिठाई है तो घी में ही बनेगी। घी हमारा यहाँ पे गर्म हो गया है। अब मैं इसमें डाल दूंगी ये मैश किए हुए आलू और आलूओं को हमें कंटिन्यू चलाते हुए भून लेना है जब तक कि आलूओं में से घी अलग नहीं हो जाता और स्मेल नहीं आने लगती, मतलब खुशबू नहीं आने लगती, तब तक हमें इसे कंटिन्यू चलाना है। और एक फ्लेम आप सेट कर लीजिए, हाई फ्लेम पे नहीं इसको सेकना है, मीडियम फ्लेम पे सेकना है। और बीच बीच में इस तरह से दबाते रहेंगे तो जो मोटे मोटे टुकड़े रह गए हैं आलू के, वो भी अच्छे से मिल जाएंगे, मैश हो जाएंगे। शुरू शुरू में आलू है इस तरह से कढ़ाई में लगेगा, लेकिन जब ये सिकने लगेगा उसके बाद अपने आप आलू कढ़ाई को छोड़ देंगे। ये देखिए, मैं इसको कंटिन्यू चलाते हुए सेक रही हूँ, तो इसी तरह कंटिन्यू चलाते हुए सेकना है। और साइड में ये जो जम रहा है इसे भी आप चम्मच से निकालते जाइए। फ्रेंड्स, इस मिठाई को बनाने में जो भी मेहनत लगती है वो इन आलूओं को सेकने में ही लगती है, उसके बाद इसमें कोई मेहनत नहीं लगती है। और ये देखिए, आलू हमारा ऑलमोस्ट सिकने लगा है। आप देख सकते हैं इसका एक डो सा बनता जा रहा है। फ्रेंड्स, आलू को हमें अच्छे से भूनना है, देखिए इस तरह से मैश करते हुए, ताकि पूरे का पूरा आलू बहुत अच्छे से भुने। तो फ्रेंड्स, आलू हमारा अच्छे से भुन चुका है। आप इसका कलर देख सकते हैं, इसका कलर भी चेंज हो गया है और क्वांटिटी भी कम हो गई है। जब हमने आलू को मैश किया था तो काफ़ी सारा था और भुनने के बाद कितना सा रह गया। तो आप अपनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग उतने ही आलू ले, मैंने दो ही लिए हैं। अगर आप ज़्यादा खाना चाहते हो या ज़्यादा बनाना है तो आपको ज़्यादा आलू लेने हैं। और ये देखिए, इसमें से खुशबू भी आने लगी है। और ये देखिए, आलू ने घी भी छोड़ दिया है, देखिए दिख रहा है आपको। इसका मतलब आलू हमारा अच्छे से भुन चुका है। ये देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है इसका।
और अब मैं इसमें डाल दूँगी एक चौथाई कप चीनी। तो aalu ki mithaai में चीनी अच्छी क्वांटिटी में जाती है। अगर ये अच्छी मीठी होती है तभी अच्छी लगती है, थोड़ी सी फीकी रह जाती है तो अच्छी नहीं लगती, इसलिए आप चीनी अपने हिसाब से अच्छे से डालिए इसमें। मैंने दो aalu में एक चौथाई कप चीनी डाली है। बस चीनी को हमें मेल्ट होने तक ही पकाना है। तो जब चीनी अच्छे से घुल जाएगी तो मैं गैस की फ्लेम ऑफ कर दूँगी और इसको चलाते रहना है। तो गैस की फ्लेम मैं कर दूँगी ऑफ और इसको मैं थोड़ा सा चला लूँगी क्योंकि अभी कढ़ाई गर्म है, तो एक मिनट के लिए और चला लूँगी मैं। तो इसे मैंने निकाल लिया एक प्लेट में और इसे अब हमें शेप देना है, तो आप कोई भी शेप दे सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट्स भी कीजिए कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगती है। तो मैंने इसे एक स्क्वायर शेप दे दिया है, आप गोल भी दे सकते हैं, रेक्टेंगल भी दे सकते हैं, जैसा आपका मन करे वैसा आप इसे शेप दीजिए। अब यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट से मैं इसे डेकोरेट कर दूंगी। वैसे भी मिठाई में ड्राई फ्रूट्स से बहुत ही अच्छे लगते हैं। और स्पैचुला से ड्राई फ्रूट्स को इस तरह से दबा देंगे ताकि वो अच्छे से मिठाई में सेट हो जाए। ये देखिए कितनी अच्छी शेप आई है और कितना अच्छा इसका टेक्सचर है। अब इसे कट कर लेंगे। तो मैं इसे स्क्वायर पीसेस में कट कर रही हूँ, बर्फी की शेप में। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये बहुत ही इजीली कट हो रही है। अगर आपकी इजीली कट नहीं हो रही है तो आप इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख दीजिए, सेट होने के लिए, उसके बाद वो आराम से कट जाएगी। पर मैंने इसको तुरंत काट लिया क्योंकि बहुत अच्छा टेक्सचर आया था। तो इसकी कतली जो है बहुत इजीली बन गई थी और आराम से निकल भी रही थी। अभी मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी बर्फी हमारी बनके यहाँ पे रेडी हुई है, aalu ki barfi, वो भी सिर्फ दो उबले हुए आलूओं से। और ये देख सकते हैं आप कितनी सॉफ्ट बनी है। और मैं आपको इसको तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी हमने यहाँ पे aalu की सिकाई की है। बस हमें aalu की सिकाई बहुत अच्छे से करनी है, तभी हमारी बर्फी परफेक्ट बनेगी। और घी देख सकते हैं आप, ज्यादा घी भी नहीं डाला था मैंने, लेकिन कितना घी है हाथों में। तो ये लीजिए, उबले हुए आलूओं की बर्फी बनके हमारी यहाँ पे रेडी हो गई है, एकदम नई और डिफरेंट मिठाई जिसे आप vrat में आराम से खा सकते हैं। और vrat ना हो तब भी आप इसे। तो फ्रेंड्स, आप एक बार ये रेसिपी जरूर ट्राई कीजिए, बनाइए, सबको खिलाइए, खुद भी खाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।